अस्सलाम स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन आपका क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स की तरह का ही, या बस कहने कि आपकी जो कैलकुलेशन है वो डिफरेंट है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर सेवन की जो स्टेटमेंट हमारे पास है वो कुछ इस तरह से है, if the roots of the equation are equal, ठीक है, यानी कि हमने प्रूफ ये करना है कि आपके पास जो ये इक्वेशन है इसके रूट्स अगर इक्वल आए तो एक कंडीशन है, एक फार्मूला है, हमने प्रूफ करना है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इसको यूज़ करते हुए इसका निकालना है डिस्क्रिमिनेंट। तो क्या होता है, अगर आपके पास रूट्स इक्वल आए तो उसका जो डिस्क्रिमिनेंट है वो आपने क्या करना है, अगेन इक्वल्स टू ज़ीरो ले लेना है, ठीक है। तो हम यहाँ भी वही काम करेंगे। सबसे पहले आपको जो इक्वेशन गिवन है आपने इसमें से A capital A capital B और कैपिटल सी की निकालनी है वैल्यूज, बिकॉज यहाँ पे small A B C already involve है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, C square minus A B X square minus two times A square minus B C X plus B square minus four A A C equals to zero, ठीक है। यहां से आपने इसे कंपेयर करना है, compare with comparing with comparing with capital A X square plus B X plus C is equals to zero. तो आपके पास जो कैपिटल ए आएगा उसकी वैल्यू बन जाएगी C square minus A B, capital B X का जो कोएफिशिएंट है minus two times A square minus B C, और लास्ट पे जो सी आपके पास आएगा capital C is equals to B square minus A C, यानी कि जो कांस्टेंट आपके पास यहाँ पे है वो हमारे पास क्या कहलाएगा, वो कैपिटल सी की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इसके ऊपर लगाना है डिस्क्रिमिनेंट। सो डिस्क्रिमिनेंट आप फाइंड करें, डिस्क्रिमिनेंट किसके इक्वल होगा, B square minus four A C, ठीक है। अब यहाँ पे ये वैल्यूज आप पुट कर दें, बी आपके पास किसके इक्वल है, minus two times A square minus B C, इसका स्क्वायर, ठीक है। आप इसको अनदर ब्रैकेट में क्लोज कर दें, ठीक है। माइनस फोर ए, ए हमारे पास है C square minus A B, so ये आ जाएगा हमारे पास four times C square minus A B. इसके बाद इन टू सी, सी हमारे पास किसके, सी आपके पास है यहाँ से B square minus A C, B square minus A C, ठीक है। तो ये हमने जस्ट स्टूडेंट्स इसकी जो वैल्यूज़ बनती हैं वो हमने पुट कर दी हैं, ठीक है। अब आप लोगों, अब आपने इसकी जो वैल्यूज़ बनती हैं आपने इनको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो ये आप पहले इसका स्क्वायर लें, माइनस टू का स्क्वायर क्या होता है फोर, और यहाँ से A square minus B C का होल स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ से माइनस फोर टाइम, अब आपने इन दोनों फैक्टर्स को आपस में मल्टीप्लाई करना है, सी स्क्वायर बी स्क्वायर हो जाएगा, C square B square C square minus A C cube हो जाएगा। यहाँ पे सी स्क्वायर है, जब एक सी से मल्टीप्लाई होगा तो क्यूब पावर बन जाएगी, ठीक है। अब आपने इसको करना है माइनस ए बी क्यूब हो जाएगा, और जब इसके इससे करेंगे तो ये बन जाएगा minus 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 plus A square B C आ जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास हमने इनको अभी किया मल्टीप्लाई, ओके। इसके बाद अब आपने इसका अभी स्क्वायर भी देना है, तो ये स्क्वायर आपके पास आएगा four times, so discriminant is equals to four times, आपने A square A square minus B C का कॉमन स्क्वायर लेंगे तो क्या बनेगा, ए स्क्वायर का स्क्वायर क्या होगा, ए रेस पावर फोर बन जाएगी, minus plus B square C square, उसके बाद माइनस आएगा बिकॉज फार्मूला माइनस का है, two times A square B C. ये हमने स्टूडेंट्स इसके ऊपर जस्ट फार्मूला अप्लाई किया है A minus B whole square वाला, ठीक है। अब फोर को आप हर टर्म से इन साइड मल्टीप्लाई कर देंगे, सो ये minus four C square B square आ जाएगा, यहाँ से minus four C square B square, इसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं नॉर्मली, ठीक है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हमने इसको फोर को इन साइड सबके साथ मल्टीप्लाई कर दिया है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अब आपने इस फोर को हर टर्म से करना है मल्टीप्लाई, तो ये आपके पास आ जाएगा discriminant is equals to four A raise power four plus four B square C square minus eight A square B C, ठीक है। उसके बाद माइनस फोर ये आपके पास वैसे ही आ जाएंगी, C square B square plus four A C cube, और यहाँ से plus four A B cube minus four A square B C, ठीक है। अब हमने जस्ट इनको मल्टीप्लाई कर दिया। अब आपने देखना है कि कौन कौन सी लाइक टर्म्स हैं, ठीक है, यानी कि कौन कौन सी एक तरह की टर्म्स हैं। ए रेज पावर फोर कोई और नहीं है तो आप इसको यहीं पे लिख देंगे तो यहाँ से हमने लिखा four a raise power four. अब four time b square c square, कोई और टर्म ऐसी है जो आपके पास बी स्क्वायर सी स्क्वायर हो, तो यहाँ पे आप देखें b square c square arrangement different है बट they are multiplying, ठीक है। तो ये दोनों ये प्लस के साथ है और ये माइनस के साथ है, तो ये दोनों क्या हो जाएंगी, कैंसिल हो जाएंगी। इसी तरह आपने अब जो रिमेनिंग बचेंगी terms a square b c, यहाँ पे a c cube, four a b cube, ये सारी टर्म डिफरेंट हैं, यानी कि एक आपके पास यहाँ से a square b c, a square b c, यहाँ पे माइनस एट है और यहाँ पे माइनस क्या है फोर, दोनों प्लस हो जाएंगी, तो आपने यहाँ पे कर देना है माइनस ट्वेल्व, या आप पहले इनको लिख लें plus four a c cube, उसके बाद plus four a b cube, और यहाँ से ये बन जाएगी minus twelve a square b c, because दोनों माइनस की हैं और सेम हैं, और नंबर्स को हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। अब यहाँ से आपको पता है कि आपकी अगर रूट्स इक्वल आए, यानी कि आपके अगर आप यहाँ से देखें इस इक्वेशन के जो रूट्स थे दे आर इक्वल, अगर रूट्स इक्वल आए तो आपका जो डिस्क्रिमिनेंट है वो किसके इक्वल होता है, उसको हम ज़ीरो के इक्वल लेते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, discriminant is equal to zero. तो आपके पास ये कंप्लीट जो फैक्टर है, टर्म्स हैं, इनको आप ज़ीरो के इक्वल ले लेंगे। ओके, अब इसके बाद आपने यहाँ से देखना है कि कोई चीज़ कॉमन आती है तो आपने वो नंबर कॉमन ले लेना है, ठीक है। तो यहाँ से फोर हर टर्म में है, ठीक है, ट्वेल्व फोर थ्री होता है, तो आप यहाँ से भी फोर कॉमन ले सकते हैं, और साथ में ए को भी आप कॉमन लेंगे तो आपने फोर ए को कॉमन ले लेना है। तो क्या बचेगा, यहाँ बचेगा a cube plus c cube plus b cube minus three a b c is equal to zero, ठीक है। अब ये दोनों टर्म्स हमारे पास क्या है, प्रोडक्ट इनका ज़ीरो के इक्वल है, तो हम क्या करेंगे, दोनों को अलग अलग से ज़ीरो के इक्वल कर देंगे। तो यहाँ से फोर ए इक्वल्स टू ज़ीरो आ जाएगा। इसके अलावा a cube plus b cube या c cube plus b cube minus three a b c भी यहाँ पे ज़ीरो के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। अब आपने यहाँ से ए की वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो, और यहाँ से इनको अरेंज करके लिख लें, a cube plus b cube plus c cube is equals to three a b c. अगर आप क्वेश्चन को देखें तो आपने यही प्रूव करना था कि अगर आपके पास रूट्स इक्वल आएँ, ठीक है, तो आपके a cube plus b cube plus c cube किसके इक्वल आए, थ्री ए बी सी के। तो ये हमने जो क्वेश्चन नंबर 7 है उसका प्रूव कर दिया, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर 8 को सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।